हेलो एवरीवन, तो जस्ट थोड़ी देर पहले अभी एसएससी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पे सीएचएसएल का जो अपकमिंग वैकेंसी उसका पूरा डिटेल नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है। सारी चीज़ें यहाँ पे उसने रिलीज़ कर दी हैं कि अब आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी वगैरह सारी चीज़ें, कब आप फॉर्म भर सकते हैं, और मोर इंपॉर्टेंटली या फिर मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपका जो रहने वाला है वो है बड़े चेंजेस। पहली बार काफ़ी टाइम बाद कोई चेंज हुआ है सीएचएसएल के एग्ज़ाम पैटर्न में। सीजीएल में जो चेंज हुआ उससे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेड था कि यही चेंज सीएचएसएल में भी देखने को मिल सकता है और वो मिल गया। क्या चेंज है थंबनेल पे तो पढ़ लिया होगा, सीएचएसएल में मेंस इंट्रोड्यूस कर दिया। अब ये मेंस किस तरह से इंट्रोड्यूस किया है वो देखेंगे, लेकिन पहले उससे पहले सीक्वेंशियल मैनर में चलते हैं और इंपॉर्टेंट डेट्स देखते हैं, ठीक है। और आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को ताकि ये चैनल आपकी सीएचएसएल में हेल्प कर सके, because English के लिए पुष्पेंद्र सर ने अभी से आपके लिए प्लान करना चालू कर दिया है कुछ इंपॉर्टेंट, और वो आपको कुछ दिनों में या फिर एक दो दिनों में पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स डेट्स देख लेते हैं। तो dates for submission of online application यानी कि 6 दिसंबर यानी आज से जिस दिन नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है से लेकर 4 जनवरी तक आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन चलेंगे, यानी तकरीबन एक महीने तक। लास्ट डेट 4 जनवरी है। लास्ट डेट वही सेम चीज़ आप देख लो, घुमा फिरा के वही सब कुछ। यहाँ मेन इंपॉर्टेंट है schedule of tier one February to March 2023, schedule of tier two to be notified later. ये है मेंस, ये है मेंस। ये जो टीयर टू जो पहले सीजीएल में हुआ करता था, अब टीयर टू सीएचएसएल में भी होगा, समझ रहे हैं। तो यानी कि एक एग्जाम क्रैक करके अब आप खुश नहीं हो सकते हैं, टीयर टू भी इन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया। तो टीयर वन फरवरी टू मार्च में होगा, लास्ट फेब और शुरुआत मार्च में हो सकता है, और जो टीयर टू है वो नोटिफाई किया जाएगा। और ये मत एक्सपेक्ट कीजिएगा जिस तरह से नोटिफिकेशन का जो डेट है वो आगे बढ़ा एक महीने, because ये पाँच नवंबर को पहले आने वाला था, तो उसी तरह ये भी बढ़े। बढ़ने को कुछ भी हो सकता है, बढ़ सकता है, लेकिन बहुत लीस्ट चांसेस हैं। आपने एस एस सी जी डी का देखा, प्रीपोन कर दिया, किस लिए? ताकि इसमें इसको आराम से कंडक्ट करवाया जा सके, because GD का एग्ज़ाम एक महीना चलेगा, तो उसके बाद आपका ये सीएचएसएल का तुरंत चालू हो जाएगा उसके बाद, ठीक है। और अगर हम बात करें, क्योंकि जो आपका जीडी का एग्ज़ाम ख़त्म है वो चौदह फरवरी, ठीक है, वैलेंटाइन डे को ख़त्म है, और उससे आप उसके बाद से आपका जो है मोस्ट प्रोबेबली चालू हो जाएगा सीएचएसएल का। एज लिमिट की बात कर लें, अठारह से सत्ताईस है, यहाँ पे देख सकते हो एक जनवरी दो हज़ार बाईस, ठीक है, आपका ये माना जाएगा, यानी कि ये रेफरल डेट है, इस डेट से आपका अठारह से सत्ताईस चेक किया जाएगा। बाकी एग्जैक्ट भी यहाँ पे लिखा हुआ है। रिलैक्सेशन भी हो, बीसी को तीन साल, एस सी एस टी पाँच साल, और पी डब्ल्यू बी डी दस साल, वो आप देख सकते हो अगर रिजर्व कैटेगरी में आप आते हो तो। ई डब्ल्यू एस के लिए उसमें एज में रिलैक्सेशन नहीं मिलता है, आपको पता होगा। एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन दी एल डी सी यानी जैसे junior secretariat secretariat assistant, data entry operator grade A, candidate must have pass twelfth standard. तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी में कोई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में कोई चेंजेस नहीं किए हैं, ट्वेल्थ पास ही रखा है अभी भी।
और जो ये क्वालिफिकेशन मांगी गई है इस डेट, ठीक है, यानी आपके पास ये क्वालिफिकेशन होना ही चाहिए एज़ पर चार जनवरी दो हज़ार तेईस, ठीक ठीक है। आपको अप्लाई कैसे करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। मुझे इसमें डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, I hope ये सारी चीज़ें आपको पहले से ही पता होंगी कैसे कैसे अप्लाई करना है। नहीं पता है तो आप ऑनलाइन सर्च करेंगे, ढेरों वीडियोस आपको मिल जाएंगे। ये आपके सेंटर्स होंगे एग्जामिनेशन के लिए, सब कुछ नोटिफिकेशन में दिया जो कि आपको PARMAR SSC Telegram पे देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ मेन इंपॉर्टेंट चीज़ पे आते हैं, जो चेंजेस हुए हैं उस पर। Scheme of examination tier one and tier two, ठीक है। टीयर वन तो पहले ही से या फिर एक ही एग्जाम होता था, लेकिन अब दो एग्जाम हो गए, टीयर वन और tier two. Marks scored by candidates in computer based examination if conducted in multiple shift will be normalise. Normalisation होगा आपका, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, जो कि कोई नई चीज़ नहीं है। अब यहाँ देख लेते हैं schedule of tier one exam. तो टीयर वन में आपका इंग्लिश लैंग्वेज आएगा, general intelligence, quantitative aptitude and maths और जनरल अवेयरनेस। कितना number of questions and maximum marks, तो पच्चीस क्वेश्चन पचास मार्क्स, पच्चीस क्वेश्चन पचास मार्क्स, और सबके लिए आपको मिलेगा साठ मिनट, ठीक है, साठ मिनट मिलेगा आपको एक घंटे में ये सारे क्वेश्चन, यानी कि सौ क्वेश्चन करने होंगे जिनकी वैल्यू होगी दो सौ number. Tier the tier one examination will consist of objective M C Q type only. The question will be set in English and in Hindi. There will be negative marking of zero point five for each wrong answer. बहुत इंपॉर्टेंट है पढ़ना क्योंकि चेंजेस हुए हैं, ठीक है, चेंजेस हुए हैं, इसलिए एक एक लाइन को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ आ जाता है scheme for tier two exam. देखने वाली बात ये रहेगी कि टीयर वन के टीयर टू के दोनों के मार्क्स जोड़ेंगे या सिर्फ टीयर टू के ही लोग जोड़ेंगे। पहले देख लेते हैं स्कीम क्या है, यानी क्या क्या आएगा आपका। तो इसमें सबसे पहले सेशन वन है। सेशन वन में सब्जेक्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं, सेक्शन वन। सेक्शन वन में आपके दो सेक्शन हैं, ठीक है। सेशन वन में तीन सेक्शन है एक्चुअली में, ठीक है, तीन सेक्शन है। सेक्शन वन में है आपका मैथमेटिकल एबिलिटीज़ और रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस, यानी कि मैथ्स तीस क्वेश्चंस और रीजनिंग और जीके को मिला के तीस क्वेश्चन, टोटल साठ क्वेश्चन और मैक्सिमम मार्क्स हर क्वेश्चन तीन नंबर का, तो एक सौ अस्सी, ठीक है। उसके बाद सेक्शन टू में इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है, English language and comprehension. Pushpendra sir आपका एकदम भयंकर तरीके से ये सारी चीज़ें आपकी प्रिपेयर करवाने वाले हैं इंग्लिश, ठीक है। तो इंग्लिश की इंपॉर्टेंस थोड़ी सी ज़्यादा है, तो इंग्लिश चालीस क्वेश्चंस और मॉड्यूल टू, देख रहे हैं आप, एक सेशन में तीन सेक्शन है और एक सेक्शन में दो दो, हर एक सेक्शन में दो दो मॉड्यूल है, ठीक है। तो मॉड्यूल वन में इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन और मॉड्यूल टू में जनरल अवेयरनेस है, और जनरल अवेयरनेस बीस क्वेश्चन साठ मार्क्स। तो जनरल अवेयरनेस के भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस, यहाँ पे तो रीजनिंग नहीं है, ऊपर ही थी, यहाँ पे जनरल अवेयरनेस भी डाल दी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये general intelligence, sorry sorry sorry, ये आपका रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस है, तो यहाँ पे रीजनिंग और यहाँ पे जनरल अवेयरनेस है। यहाँ पे जनरल अवेयरनेस नहीं है, जीके नहीं है, जीके आपका यहाँ पे है। और जीके के लिए जो आपकी एट थर्टी पी एम पे साढ़े आठ बजे जो क्लास चलती है वो आपके लिए सफिशिएंट रहेगी। वहाँ पे मैं एसएससी के ही पी वाई क्यू सॉल्व करवाता हूँ और पी वाई क्यू से इंपॉर्टेंट और कुछ हो नहीं सकता है एसएससी के एग्जाम्स की अगर हम बात करें, खासकर जीके के सेक्शन की, ठीक है। तो यहाँ पे भी हर क्वेश्चन की वैल्यू तीन नंबर है और यहाँ पे वन एट्टी टोटल नंबर हो जाएंगे मार्क्स। सेक्शन थ्री, इसमें सिर्फ एक ही मॉड्यूल और उसमें सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर डाल रखे हैं इन्होंने, कंप्यूटर के पंद्रह क्वेश्चन और पैंतालीस नंबर।
इसको करने के लिए पंद्रह मिनट मिलेंगे। और यहाँ पे जितने भी आपका सेक्शन है, सेक्शन वन के लिए एक घंटा, ठीक है, साठ क्वेश्चन के लिए एक घंटा, और यहाँ भी साठ क्वेश्चन के लिए एक घंटा ही, एक घंटा और बीस मिनट, सॉरी एक घंटा ही मिलेगा। इसमें भी एक घंटा और इसमें एक घंटा, वो ट्वेंटी मिनट्स एक्स्ट्रा वो जो ब्लाइंड लोग हैं उनको है, ठीक है, आपके नॉर्मल लोगों के लिए एक घंटा है, ठीक है, पंद्रह मिनट सेक्शन टू के लिए, और सेक्शन सॉरी बिल्कुल ये जो सेक्शन थ्री। और अब आते हैं सेक्शन टू में। सेक्शन टू में सेक्शन थ्री जो है उसमें मॉड्यूल टू में स्किल टेस्ट है, तो यहाँ पे स्किल टेस्ट भी होगा फॉर डेटा एंट्री ऑपरेटर, इतना टाइम मिलेगा, और typing test for L D C and J S A के लिए इतना टाइम मिलेगा। इतना <laughs> लंबा सच में ये मेंस है, ठीक है, ऐसा लग रहा है सिविल सर्विसेज का मेंस का मैं कुछ पढ़ रहा हूँ कि भाई G S paper one, G S paper two, G S paper three, ethics का पेपर, ऑप्शनल का पेपर वन, ऑप्शनल का पेपर टू, ऐसा टाइप हो रखा है इन्होंने कर दिया। तो अब जैसा है तो आपके सामने ही है नोटिफिकेशन में, आप आराम से टाइम लो और इसको समझो कैसे कैसे है। बाकी मैंने समझाने का प्रयास किया आपको कि किस तरह से सेशन में सेक्शन डिवाइडेड है, ठीक है, और हर सेक्शन में हर क्वेश्चन की वैल्यू तीन नंबर की है और कितना टाइम है, टाइम भी अलग अलग है। सेक्शन थ्री में आपका आएगा, सेशन टू के सेक्शन थ्री में आएगा आपका टाइपिंग टेस्ट, वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो टाइपिंग भी हटाई नहीं गई है, कुछ लोग बोल रहे हैं टाइपिंग हटा दी गई, लेकिन टाइपिंग हटाई नहीं गई है, ठीक है। फाइनली इन्होंने समराइज़ किया है कि कौन से सेक्शन में कौन से मॉड्यूल में क्या आएगा, ठीक है। It will be mandatory for the candidates to qualify all the sections of tier two. The tier two will be conducted in two sections, section one and section two on same day. Same day उसी दिन हो जाएगा। Session will one will include conducting of section one, section two and module one, section three. Section two will include conducting of module two and section three. Same दिन ही आपकी टाइपिंग भी हो जाएगी, because session two में ही तो है ये, बिल्कुल ऑन सेम डे, यानी कि पेपर टाइपिंग उसी दिन खट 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 तुम्हारी ऐसी तैसी कर देंगे सुबह से शाम तक। ये है टोटल, है ना, एकदम रगड़ के रख देंगे आपको। टीयर टू will, लेकिन डरना नहीं उस चीज़ से, वो सबके लिए है ना, ठीक है। Tier two will consist of objective type MCQ except for module uh, 2 of section 2. The question will be set in English and Hindi except for module 2, English language and comprehension. Obviously बात है, इंग्लिश का पेपर तो इंग्लिश में ही होगा। There will be negative marking of one mark for each wrong answer in section 1, section 2 and module 1 of section 3. देख लो भैया, नेगेटिव मार्किंग मेंस में टीयर टू में एक नंबर की की गई, वहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव की थी, लेकिन यहाँ पे एक नंबर की कर दी है, ठीक है। एक क्वेश्चन सही करने में तीन नंबर मिलेंगे, नेगेटिव मार्क एक नंबर जाएगा। Candidate are therefore advised to keep in mind while answering this the questions. Computer knowledge test is mandatory but qualifying nature. Module one of section three आपका सिर्फ क्वालिफाइंग रहेगा, यानी कंप्यूटर जिस तरह सीजीएल में क्वालिफाइंग बनाया उस तरह सीएचएसएल में भी क्वालिफाइंग बना दिया है, ठीक है। स्किल टेस्ट के बारे में इन्होंने मेंशन कर रखी है सारी चीज़ें।
हाँ हाँ हम ठीक है, चॉइस ऑफ पर्सनस, और उसके बाद यहाँ पे इंडिकेटिव सिलेबस यहाँ पे दिया हुआ है आपका। सिलेबस क्या क्या है वो सब तो आपको पता ही होगा, ठीक है। सिलेबस अब यहाँ से बहुत आहिस्ते से सुनना, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना। मोड ऑफ सिलेक्शन इंपॉर्टेंट सबसे चीज़। Tier one, section one, section two and module one. Minimum qualifying marks in tier one, section one, section two and module one of section three of tier two examination are are as follows. Qualifying marks है जनरल तीस percent, O B C W S पच्चीस percent, all other categories बीस परसेंट। टीयर वन, ठीक, और टीयर टू में सेक्शन वन, सेक्शन टू और मॉड्यूल वन एंड सेक्शन थ्री, ये क्वालिफाइंग नंबर है, इतने क्वालिफाई करना होगा। डजेंट मीन कि इसका नंबर जुड़ेगा नहीं, हो सकता है जुड़े, हो सकता है ना जुड़े, अभी मैं आपको बताऊंगा, नीचे लाइन लिखी होगी, पक्का लिखी होगी, ठीक है। Candidate will be short listed for tier two on the basis of their performance in tier one examination. तो इसके बेसिस पे आपको क्वालिफाई किया जाएगा टीयर टू के लिए, ठीक। Tier two exam will be conducted for all the candidate qualified in tier one. जो भी टीयर वन क्वालिफाई कर लेगा वो उसको टीयर टू दिलाया जाएगा। In tier two it will be mandatory for the candidate to qualify in all the section, सभी सेक्शन में क्वालिफाई करना होगा, ठीक। Based on agree aggregate performance in section one and section two of tier two exam, candidate will be shortlisted for evaluation of section three of tier two. ध्यान से समझो, टाइपिंग टेस्ट के लिए जो तुम्हारे पेपर होंगे टीयर टू में, एक तरह से मेंस में जो तुम्हारे पेपर होंगे उसके बेसिस पे ही तुम्हारा टाइपिंग होगा। ऐसा नहीं कि टाइपिंग सबका ले लिया जाएगा ना, टाइपिंग उसी का लिया जाएगा जो क्वालिफाई होगा। अब एक ही दिन सेम डे में कैसे कर लेंगे वो थोड़ा सा चैलेंजिंग रहेगा, लेकिन लिखा तो यही है कि सेम डे में उसी दिन में हो जाएगा आपका टाइपिंग भी। तो जो क्वालिफाई होंगे सेक्शन वन सेक्शन टू में उन्हीं का ही टाइपिंग टेस्ट एक तरह से होगा। Section three of tier two is qualifying in nature, in other word both modules computer knowledge और स्किल टेस्ट, ये आपका क्वालिफाइंग रहेगा। अब नीचे आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात पे। Merit list will be prepared on the basis of overall performance of candidates in tier two exam only. Tier one के नंबर का कोई मतलब नहीं रहेगा मेरिट लिस्ट, सिर्फ क्वालिफाइंग है, आप बस क्वालिफाई कर लो, उसका नंबर नहीं जुड़ेगा फाइनल मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करने के लिए। Merit list will be prepared on the basis of aggregate marks scored in section one and section two of tier two exam only, subject to qualifying section three both modules of tier two as per the qualifying standards fixed by the commission. अब भी ध्यान से समझो, जो टीयर टू के बेसिस पे मेरिट बनेगी, लेकिन उसमें स्किल टेस्ट नहीं जोड़ा जाएगा, उसमें कंप्यूटर नहीं जोड़ा जाएगा, उसमें सेक्शन वन एंड सेक्शन टू ही जोड़ा जाएगा। मैं फिर से दिखाता हूँ आपको, ठीक है। और अपनी प्रेफरेंस, पोस्ट प्रेफरेंस ढंग से भरिएगा, इन्होंने ये लिख रखा है, तो पोस्ट प्रेफरेंस के रिगार्डिंग अगर आप लोग बोलोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा, और अगर और कोई डाउट है तो बता देना, मैं वीडियो बना दूंगा। सेक्शन वन एंड सेक्शन टू, तो ये है section one and section two, इसके ये हैं जो तुम्हें मेरिट लिस्ट में ऊपर डालेंगे। तीस मैथ, तीस रीजनिंग, चालीस इंग्लिश, बीस जीके, कोई भी सब्जेक्ट को इग्नोर नहीं किया सकता। कंप्यूटर क्वालिफाइंग है, स्किल टेस्ट क्वालिफाइंग है, ठीक है। तो ये मेरिट जो है ये बनाएंगे एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ में मेरिट बनेगी।
कोई सब्जेक्ट को इग्नोर नहीं मारा जा सकता है। और ये मैं बहुत खुश हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरे पहले <laughs> मेरे जीके को इंपॉर्टेंस मिल रही है एसएससी के द्वारा। तो जीके के लिए बस तुम चिंता मत करो, साढ़े आठ बजे अभी, आज तो साढ़े आठ बजे नहीं हो पाएगा क्योंकि आज नाइन पी एम पे होगा, because ये वीडियो बनाने में टाइम निकल गया, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग वीडियो देखो और नाइन पी एम पे वो आज क्लास होगी, लेकिन डेली बेसिस पे क्लास होती है। इस वजह से अगर आप इसमें रेगुलर रहेंगे, एस एस सी जी डी का एग्ज़ाम हो अभी अपकमिंग, चाहे सी एच एस एल का एग्ज़ाम हो, फिर चाहे एम टी एस का एग्ज़ाम हो, कोई भी एग्ज़ाम हो सी एच एस एल का, एस एस सी के द्वारा कंडक्ट करवाया गया, करवाया जाएगा। जी के के लिए आप टेंशन मुझ पर छोड़ दो। बाकी इंग्लिश के लिए पुष्पेंद्र सर रेडी हैं टू रॉक एंड रोल, और वो आपका जल्दी पूरा एकदम प्रीवियस ईयर का एक तैयार कर रहे हैं, एक लंबा बड़ा सा सेशन रीडिंग पोर्शन का जो होता है, और उसका वीडियो आपको जल्दी मिलने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लो और PARMAR SSC टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, वहाँ पे आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। धन्यवाद।